जय श्री कृष्णा। आइए सुनते हैं hariyali amavasya kab hai, शुभ मुहूर्त, पूजन विधि, महत्व एवं इस दिन क्या करें क्या ना करें। सावन मास में आने वाली अमावस्या को hariyali amavasya कहा जाता है। इस बार यह शुभ तिथि 28 जुलाई दिन गुरुवार को है। हिंदू धर्म में इस अमावस्या तिथि का विशेष महत्व बताया गया है, क्योंकि इस दिन भगवान शिव और माता पार्वती के साथ पितरों की भी पूजा की जाती है। साथ ही निमित्त दान पुण्य भी किया जाता है। hariyali amavasya के दिन पवित्र नदियों में स्नान कर पितरों को तर्पण किया जाता है। शास्त्रों में बताया गया है कि hariyali amavasya के दिन व्रत और पितृतर्पण करने से उत्तम फल की प्राप्ति होती है और देवताओं के साथ पितरों का भी आशीर्वाद बना रहता है। hariyali amavasya की तिथि की शुरुआत 27 जुलाई दिन बुधवार को रात नौ बजकर ग्यारह मिनट से हो जाएगी, जो गुरुवार रात अर्थात 28 जुलाई की रात ग्यारह बजकर चौबीस मिनट तक रहेगी। लेकिन पूजा पाठ उदया तिथि में मान्य होती है, इसीलिए hariyali amavasya की पूजा 28 जुलाई को की जाएगी। इस दिन व्रत रखा जाएगा और पीपल के पेड़ की पूजा की जाएगी। hariyali amavasya पर इस बार कई शुभ योग बन रहे हैं। इस दिन गुरु पुष्य योग के साथ अमृत सिद्धि योग और सर्वार्थ सिद्धि योग जैसे महायोग उपस्थित हो रहे हैं। इन योग में पूजा अर्चना करने के शुभ फलों की प्राप्ति होती है और जो भी शुभ काम इस दिन किए जाएंगे उसमें सफलता मिलेगी। hariyali amavasya के दिन सुबह शाम पीपल के मूल में जल में दूध मिलाकर अर्पित करें और मालपुआ के साथ 5 तरह की मिठाई भी रखें। इसके बाद धूप दीप से पूजा करें। ऐसा करने से पितरों को शांति मिलती है।
और पितृदोष भी दूर होता है। साथ ही इस दिन तुलसी, पीपल, आंवला, अशोक, वट, केला, नींबू आदि का वृक्षारोपण करना बहुत शुभ माना गया है। दरअसल यह पर्व ही प्रकृति की कृतज्ञता प्रकट करने के लिए ही मनाया जाता है। नारद पुराण के अनुसार हरियाली अमावस्या के दिन पितृश्राद्ध, दान, तर्पण विधि और भगवान शिव तथा माता पार्वती की पूजा अर्चना करने से अच्छे फल की प्राप्ति होती है और भक्तों की हर मनोकामना पूरी होती है। साथ ही इस दिन वृक्षारोपण करने से ग्रह दोष शांत होते हैं। अगर सुहागन महिला इस दिन व्रत रखती है तो उनको शिव पार्वती की तरफ से अखंड सौभाग्य का आशीर्वाद प्राप्त होता है। जिन लोगों की कुंडली में पितृदोष, काल सर्प दोष और शनि का प्रकोप है तो उनको इस दिन शिवलिंग का पंचामृत से अभिषेक करना चाहिए और दान पुण्य करना चाहिए। साथ ही हरियाली अमावस्या की शाम को नदी या मंदिर में दीपदान करने का भी विधान बताया गया है। पुराणों के अनुसार हरियाली अमावस्या के दिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा अर्चना करनी चाहिए। इसके बाद सूर्यदेव को जल दें और पीपल के पेड़ की पूजा करें। शुभ योग में वृक्षारोपण और दान पुण्य करें। सुहागिन महिलाओं को माता पार्वती और पीपल की पूजा करने के बाद सुहाग सामग्री किसी सुहागिन महिलाओं को देना चाहिए। ऐसा करने से घर परिवार में सुख शांति मिलती है और अखंड सौभाग्य का आशीर्वाद प्राप्त होता है। इस दिन पीपल और तुलसी की सुबह शाम पूजा करनी चाहिए और भोग लगाना चाहिए। पूजा अर्चना करने के बाद गरीब व जरूरतमंद को भोजन भी करा सकते हैं।
वही जो लोग हरियाली अमावस्या का उपवास रख रहे हैं, वे शाम के समय भोजन ग्रहण कर सकते हैं। मान्यता है कि हरियाली अमावस्या पर कुछ खास कार्य करने से जीवन में खुशहाली आ सकती है। हरियाली अमावस्या पर पौधे लगाने की परंपरा है। मान्यता है इस दिन वृक्षारोपण कर उन पौधों की देखभाल का संकल्प लेने से पितृदोष समाप्त होता है। इस दिन आंवला, पीपल, नीम, तुलसी, बट वृक्ष का पेड़ लगाने से पुण्य फल मिलता है। कुंडली में पितृदोष होने से जातक का जीवन तनाव युक्त रहता है। मांगलिक कार्यों में बाधाएं आती हैं। ऐसे में अमावस्या पर पितरों की शांति दक्षिणाभिमुख होकर तर्पण करना चाहिए। इससे पितृदोष से मुक्ति मिलती है। इस दिन किसी पवित्र नदी में स्नान के बाद तर्पण करें और फिर पितृसूक्त का पाठ करें। हरियाली अमावस्या पर दीपदान करने से माँ लक्ष्मी की कृपा मिलती है, घर में सुख समृद्धि आती है। इस दिन शनि देव के समक्ष दीपक लगाकर उनकी आराधना करें। साथ ही आटे के दीपक जलाकर नदी में प्रवाहित करें। इससे जीवन से अंधकार मिटते हैं और खुशियों का आगमन होता है। हरियाली अमावस्या पर अन्नदान से पूर्वजों की आत्मा तृप्त होती है। इस दिन किसी जरूरतमंदों को चावल, गेहूं, ज्वार की धान का दान करना चाहिए। साथ ही किसी ब्राह्मण को भोजन कराएं।